नमस्कार दोस्तों, जैश्री कृष्ण राधे राधे बात बात पर रोने और चिलाने वाली महिलाएं आपके घर के लिए शुब है या अशुब जानेगे हम आज के इस वीडियो में इसी के साथ दोस्तों हम आपको बताएंगे महिलाओं की कुछ विशेश निशानियां जिनसे आप जान सकते हैं कि आपके घर की महिला आपके लिए सौभाग्यशाली है या दुर्भाग्यशाली तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों सची श्रद्धा से कमेंट्स में जरूर लिखें हर हर महादेव राधे राधे दोस्तों ज्यादा चीखने चिलाने और रोने वाली महिलाएं कैसी होती है अगर आप इस बात को जान लेंगे तो शायद आप रात में नहीं सो पाएंगे हो सकता है आप सोचने पर मजबूर हो जाएं ऐसी ओरतें थोड़ी अजीब होती हैं ऐसी ओरतें किस तरह से आपके लिए भाग्यशाली है यही हम जानेगे आज विडियो में दोस्तों हिंदु धर्म में स्त्री को घर की महिला का दरजा दिया है किसी घर में अगर बच्चे का जन्म होता है तो यही कहा जाता है कि घर में लक्ष्मी आई है उसी प्रकार शादी के बाद जब घर की बहू घर में प्रवेश करती है तो उसे भी घर की लक्ष्मी का दर्जा दिया गया है यूं तो हर बेटी अपने माता पिता के लिए लकी ही होती है लेकिन सामुद्रिक शास्त्र में सौभाग्यशाली महिलाओं की कुछ विशेशताएं बताई गई है तो दोस्तों चलते हैं और सुनते हैं गुरुजी से कि वो क्या कहते हैं इसके बारे में चलिए जानते हैं कि कौन सी है वो खासियत जो महिलाओं को उनके माता, पिता, प्रेमी, पती और परिवार के लिए लखी बनाती है लेकिन उससे पहले दोस्त आपसे रिक्वेस्ट है कि विडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके जरूर प्रेस कर ले दोस्तों नमबर एक गुलावी पाव ऐसी महिलाएं जिनके पैर बहुत सौफ्ट रंग में गुलावी और पूरी तरह विक्सित होते हैं अपने पती या प्रेमी को बेहत खुश रखती है शारेरिक संबंधों में उनकी रूची कुछ इस कदर होती है कि उनका साथ ही उनसे हमेशा नस्दी की बनाये रखता है नमबर दो पाव की उंगलिया जिनस महिला के पाव की हर उंगली समान लंबाई की होती है वो महिला अपनी पूरी जिन्दगी में सिर्फ खुशिया ही हासिल करती है और अपने परिवार को भी हमेशा खुश हाल रखती है नमबर 3 पैरों के तलवे सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन महिलाओं के पैरों के तलवों के नीचे त्रिकोन का निशान होता है वो बुद्धिमान और सूझ बूज वाली होती है वो अपनी समझ और ज्यान से अपने पूरे परिवार की हर संभव सहायता करती है और परिवार में खुशहाली रखती है आपने अपने बड़े बुजुर्गों से भी सुना होगा की फटी हुई एडियों घर में दरिद्रता लाती है दरसल दोस्तों जिन महिलाओं के पैरों के तलवे और एडिया एकदम सपात और सुन्दर होती है उनकी किस्मत हमेशा उनके साथ रहती है उन्हें जीवन में बहुत ही कम मुश्किलों से गुजरना पड़ता है ऐसी महिलाओं पर ईश्वर की कृपा हमेशा बनी रहती है या फिर उनके पती किसी बड़े ओधे पर विराजमान होते हैं नमबर पांच नाग के पास तिल महिला की नाग के अगले हिस्से पर तिल या मस्सा होना स्वय ये बताता है कि किस्मत उस पर कितनी महरबान है दोस्तो नमबर छे नाभी जिन महिलाओं की नाभी के आसपास या ठीक नीचे तिल्या मस्सा होता है तो वो अपने परिवार के लिए बहुत ही भाग्यशाली होती है उनका जीवन सुख और संपनता से व्यतीत होता है नमबर साथ पैर का अंगूठा जिन महिलाओं के पैर का अंगूठा अधिक लंबा होता है उसे अपने जीवन में बार-बार परेशानी उठानी पड़ती है लेकिन जीस महिला का अंगूठा चोड़ा गोल और लालिमा लिये होता है वो स्त्री बेहत भाग्यशाली है, खुद के लिए भी और परिवार के लिए भी दोस्तो नमबर आठ गहरी नाभी, ऐसी स्त्रियां जिनके नाभी गहरी तो होती है लेकिन अंदर की ओर से उठी हुई होती है, वो अपने जीवन में सिर्फ और सिर्फ सुख ही भोगती है नमबर नौ कोमल जीब, लाल और कोमल जीब वाली स्त्रियां जीवन में खुद भी सुख भोगती है और अपने परिवार को भी सिर्फ सुख ही देती है 10. बड़ी बड़ी आखें हिंदी की तरहे बड़ी बड़ी आखों वाली स्त्रियों के जीवन में प्रेम और सुख हमेशा बना रहता है इसके अलावा जिन महिलाओं की आखों के सफेद भाग के अंत में लाल रंग दिखाई देता है वो अपने परिवार के लिए बहुत ही लखी होती है 11. शरीर पर तिल जीस महिला की देह के बाएं हिस्से पर ज्यादा तिल या मस्से होते है सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार वो महिलाएं अपने परिवार के लिए लखी साबित होती है 12. माथे पर तिल जिन्स महिला के माथे के बीचों बीच तिल होता है उसका विवाह अत्यधिक धनी और संपन्न व्यक्ति से होता है 13. धूल उडाना महिला जब चलती है अगर उसके कदमों से लगातार धूल उरती है तो ऐसी महिला अपने परिवार के लिए शर्मिंदगी का कारण बनती है 14. गोल एडिया जिस महिला के पाव की एडि गोलाकार और कोमल होती है वो आजीवन सुख सुविधाओं का आनंद लेती है उसका परिवार भी उससे प्रसंद रहता है 15. दान्त लंबे दान्तों वाली महिलाओं को कभी भी धन से जुड़ी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता लेकिन अगर दान्त मुह से बाहर आते हैं तो ऐसी महिलाओं घर के लिए लखी होती है पर उन्हें खुद के लिए जीवन में कुछ भी आसानी से हासिल नहीं होता 16. उंगलियों का जुड़ना जिन्स महिला के पैरों की उंगलिया एक दूसरे से जुड़ी रहती है ये ऐसी महिलाओं धनी और कोमल स्वभाव की होती है 17. बाएं गाल पर तिल जीस महिला के बाएं गाल पर तिल होता है वो महिला खाने की बहुत ही ज्यादा शौकीन होती है और हर तरह के व्यंजन का लुफ्ट उठाती है वो बहुत अच्छी कुक भी होती है जिसकी वजह से उसका परिवार उससे खुश रहता है 18. चमकते नाखून गुलाबी रंग के चमकते नाखून वाली लड़कियां अच्छी सेहत और अच्छे चरित्र वाली होती है 19. दुर्भाग्यशाली जिन्स महिला के पाव की मध्यमा उंगली अपेक्शाकरत बड़ी होती है वो बहुत ही दुर्भाग्यशाली होती है ऐसी महिला से विवाह करने से पहले बहुत बार सोच लेना चाहिए 20. आएए अब जानते हैं कि बात बात पर रोने वाली महिलाएं आपके लिए कैसी हो सकती है दोस्तों आचार्य चानक्य के अनुसार स्त्री बहुत ही नाजुक गुडिया के समान मानी जाती है ऐसे में चानक्य कहते हैं कि बात बात पर रोने वाली महिलाओं का चरित्र थोड़ा सा अजीब होता है आईए चानक्य इसके बारे में क्या कहते हैं जान लेते हैं दोस्तों नमबर एक चानक्य कहते हैं महिलाओं के अंदर सहन शक्ती पुरुषों से कई गुना ज्यादा होती है ऐसे में जब कोई स्त्री बात बात पर रो पड़ती है तो उसकी आपको कदर करनी चाहिए चानक्य के अनुसार ऐसी महिला दोबारा नहीं मिलेगी ऐसी स्त्रिया सच्चे विचारों वाली मानी जाती है दोस्तों नमबर दो चानक्य के अनुसार जो स्त्री बात बात पर रो देती है वह अपने प्रेमी से कभी भी दूर नहीं होना चाहती ऐसी स्त्रियां परिवार के लिए बहुत ही शुब और अच्छी मानी जाती है इनका दिल कोमल होने के साथ ही हर किसी की भावनाओं की कदर भी करता है ऐसी स्त्रियों को कभी भी खोना नहीं चाहिए गलती ना होने पर भी जो स्त्रियों पड़े उसके अंदर ममता फूट फूट कर भरी होती है जो आपके लिए अच्छी है दोस्तों नमबर तीन आचार्य चानक्य कहते हैं कि महिलाओं के रोने वचिलाने से कई तरह के घातक बीमारियां खत्म हो जाती है और रोने से मन हलका भी हो जाता है चानक्य के मताबिक रोने से तनाव आदी भी खत्म होता है दोस्तों नमबर चार बात बात पर होने वाली महिलाएं हर किसी के भाग्य में नहीं होती इनका हृदय नाजुक गुरिया के समान है रोने वाली महिलाएं किसी का भी दिल नहीं तोरती, फिर चाहे अपना दिल ही तोरना क्यों न पड़े, लेकिन ये दूसरों की भावनाओं की कदर अच्छे से कट्ती है ज्यादा रोने वाली महिलाएं खुद भूखी रह जाती है, लेकिन दूसरों का पेट भरने में कोई भी कसर नहीं छोड़ती, ज्यादा रोने वाली महिलाएं किसी भी तरह से घातक नहीं होती अगर इनके दिल में जाक कर देखा जाए तो बहुत ही गम भरा होता है, और आपको इनकी कदर करनी चाहिए, ऐसे में आपको इनका मान सम्मान करना चाहिए, इनका दिल कभी भी नहीं तोड़ना चाहिए, ऐसी महिला का दिल तोड़ना पाप के समान माना गया है लेकिन क्या आप जानते हैं आचार्य चानक्य ये भी कहते हैं कि ज्यादा रोने और चिल्लाने वाली महिलाएं आपका बिनाश भी कर सकती है ऐसी महिलाएं आपकी मौत का कारण भी बन सकती है चानक्य के कहते हैं कि जब कोई महिला गलती करने के बावजूद भी रोने और चिल्लाने लगे तब आपको सतर्क हो जाना चाहिए चानक्य के अनुसार ऐसी महिला चालाक और चतुर मानी जाती है इनकी ऐसी चालाकी और चतुरता आपकी बर्बादी का कारण बन सकती है इतना घातक आपके लिए हो सकता है तो दोस्त आपका वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद